हेलो गाइस, मैं डॉक्टर प्रीति। आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे। uh, मैं आप लोग के सामने एक आज न्यू टॉपिक लेके आई हूँ, यूट्रस prolapse या यूट्रस डिस्प्लेसमेंट। अब यूट्रस prolapse होता क्या है? ये बीमारी <clears throat> महिलाओं में देखी जाने वाली बीमारी है। और ये क्या होता है, जब जो बच्चेदानी होती है, यूट्रस होता है, वो अपनी जगह से ढीला पड़ के नीचे की साइड बाहर आने लगता है, vagina के थ्रू बाहर दिखने लगता है, जिसे uterus prolapse कहा जाता है या यूट्रस डिस्प्लेसमेंट भी कहा जाता है। इसके कारण क्या-क्या होते हैं? फर्स्ट कारण होता है पेल्विस की मसल्स का ढीला पड़ना या वीक होना। जब पेल्विस की मसल्स वीक या ढीली पड़ेगी तो यूट्रस अपनी जगह को छोड़ देगा और वह अपनी जगह से हट के नीचे के साइड को प्रेशर देगा और नीचे निकलेगा। सेकंड है normal delivery. Normal delivery just like multi delivery, I mean जैसे कि दो बच्चे, तीन बच्चे, चार बच्चे। ये अगर इस डिलीवरी में जब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे होते हैं तो यूट्रस कमज़ोर पड़ जाता है। यूट्रस कमज़ोर पड़ जाने के कारण वह अपनी मसल्स को रिलैक्स हो जाता है और मसल्स खींचने लगती हैं। थर्ड है heavy weight. Heavy weight I mean to say जैसे कोई हैवी वेट को उठाना, हैवी हैवी वेट को उठाओगे आप, झटके से उठाओगे तो मसल्स लूज होगी। नेक्स्ट है फाइब्रॉइड्स, यूट्रस फाइब्रॉइड्स। जब यूट्रस में फाइब्रॉइड्स इन द सेंस गांठ पड़ जाती है, उसके उस प्रेशर के कारण भी यूट्रस की जो मसल्स, जो टिश्यूज़ होते हैं वह वीक पड़ जाते हैं। नेक्स्ट है पेल्विक ट्यूमर। पेल्विस ट्यूमर के कारण भी जो टिश्यूज़ रहते हैं वह वीक हो जाते हैं, जिसके कारण यूट्रस अपनी जगह से हटने लगता है। देन नेक्स्ट है मेनोपोज। मेनोपोज जो चालीस से पैंतालीस महिलाओं में देखा जाता है, ठीक है, जिसमें मेनोपोज के टाइम पे क्या रहता है, एस्ट्रोजन की जो मात्रा है वह धीरे धीरे कम होती जाती है। जब एस्ट्रोजन की मात्रा कम होगी तो जो यूट्रस है, यूट्रस के आजू बाजू वाले जो टिश्यू हैं, मसल्स है, वह वीक होगी और रिलैक्स होगी, जिसके कारण से यूट्रस अपनी जगह से हटने लगेगा और पेट में भारीपन भी लगेगा, बैकेज भी होगी, पेट के निचले हिस्से में दर्द होगा और ऐसा लगेगा जैसे कि कोई चीज़ हमारी बाहर निकल रही है, ठीक है ना। देन हैवी डिलीवरी, जो हैवी वेट के बच्चे होते हैं, जस्ट लाइक तीन किलो तो नॉर्मल वेट होता है, साढ़े तीन किलो, चार किलो, ये वेट जो बच्चे होते हैं जिसमें प्रेशर दिया जाता है, जिसको हम फंडल फीटस फंडल प्रेशर बोलते हैं। जो फंडल प्रेशर दिया जाता है, प्रेशर दे के बच्चे को बाहर धकेला जाता है, उसके कारण भी बच्चेदानी लूज़ होती है।
ठीक है। Then chronic cough, chronic cough मतलब काफ़ी टाइम, काफ़ी पुराना खांसी जिसमें कफ जम जाता है। अब इसके लक्षण आपको क्या मिलेंगे? मोस्टली इसके थ्री टाइप्स ऑफ लक्षण होते हैं। पहला इनकम्प्लीट uterine prolapse, सेकंड है vagina के पास हुआ, थर्ड है यूट्रस का बाहर निकलना। थ्री स्टेजेस होती हैं इसकी। देन जो जो थर्ड स्टेज और सेकंड स्टेज होती है कि यूट्रस का निकलना और देन पूरा का पूरा बाहर निकलना, यूट्राइन डिस कहलाता है, इनकम्प्लीट एंड कंप्लीट। अब इसमें क्या देखने मिलेगा? ब्लॉटिंग, गैस, पेट भारी लगेगा, गैस बनेगी। देन लोअर पार्ट में पेन होना एंड प्रेशर बढ़ना। उसके बाद vagina से हमें लगेगा जैसे कुछ बाहर निकल रहा है, बाहर निकल जैसा फील होना। देन बार बार यूरिन पास आउट होना, और जब आप बार बार यूरिन जाएंगे तो यूरिन इन्फेक्शन वैसे भी बढ़ेगा, और आगे पेट में भारीपन होना। उसके बाद बैकिस, then white discharge. White discharge मतलब जो सफ़ेद पानी रहता है, स्मेल आना वाइट डिस्चार्ज से, वो पानी निकलना। उसके बाद आप आप देखेंगे कि, कि जैसे आपको खांसी आ रही है या छींक भी आ रही है तो आपको ये फील होगा कि हमारे vagina है उसके थ्रू कोई चीज़ बाहर निकल रही है। हम सोचते देखते हैं कि वो चीज़ हमारी बाहर आ रही है। इसको बाहर निकलने के लिए हम कैसे अवॉइड करें कि ये चीज़ हमारी बाहर ना निकले। पहला तो है कि पैरों के बल हमें नहीं बैठना। अगर हम पैरों के बल बैठे तो जो यूट्रस है वो बाहर को निकलेगा। सेकंड है फ्राई फ्राई एंड स्पाइसी चीज़ें अवॉइड करना। ज़्यादा तेल की भुजी चीज़ें, मिर्च मसाले, बाहर का चीज खाना पीना, ये सब हमें अवॉइड करना है। नेक्स्ट है काफ़ी टाइम तक कफ नहीं बनने देना। जैसे कि आपको सर्दी जुकाम होता है, खांसी होती है, तो उसका समय इलाज करवाना है जिसमें वो काफ़ी टाइम तक ना हो, क्योंकि अगर वो काफ़ी टाइम तक रहेगा तो आप जब कफ लेंगे, खांसी करेंगे तो झटका पड़ेगा, जिससे कि यूट्रस बाहर निकलेगा। एंड यूएसजी हम ज़्यादातर <clears throat> कोशिश करें कि जो इंग्लिश टॉयलेट होती है उसका ही यूज़ करें, इंग्लिश टॉयलेट का। Then vaginal pessary, ये फोर्थ स्टेज में काम आएगी, जो लास्ट स्टेज होती है, जिसमें यूट्रस बिल्कुल बाहर निकल जाता है और हमें अपने हाथ के थ्रू उसको बाहर करना पड़ता है। देन अगर हम चाहें तो एक कॉटन का रोल लें, कॉटन का रोल बनाएं और जब यूट्रस अगर बाहर निकल रहा है तो उस रोल को आप अपनी vagina में रख सकते हैं, जिससे कि यूट्रस बाहर ना निकले। And thank you so much. Please guys, मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड कमेंट करें। Thank you so much.